क्यूशन 9 देखें 9 भी हमारा इस टाइप का ही फंक्षन है y इक्वल यू प्लस वी यहां पर यू इसे हम लेट कर लेते हैं लेट y इक्वल x की पावर साइन एक्स प्लस साइन एक्स की पावर कोस एक्स ओके अभी हम अगें लेट करेंगे y इक्वल ले लेते हैं x की पावर साइन एक्स को और यहां पर v इक्वल ले लेते हैं साइन एक्स की पावर कोस एक्स को ओके यहां से हम वैल्यू निकालेंगे इसमें से du अपॉन dx की वैल्यू यहां से निकालेंगे हम और dv अपॉन dx की वैल्यू यहां से निकालेंगे यह y let क्या है y equal इस function के हमें differentiate मिल जाएगा ओके तो पहले मैं u part ले रहा हूँ यहाँ पर u equal क्या है x की power sin x यहाँ पर log ले ले लेते हैं क्योंकि x की power यहाँ पर sin x है तो log u equal क्या है log x की power sin x ओके यहाँ पर देखें log का formula यूज कराऊं है log अगर m की power n तो power n आ गया जाती है और log m हो जाता है ओके क्योंकि यहाँ पर log x की power sin x है तो log u equal sin x आ गया जाएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा यह log x ओके अभी मैं differentiate कराऊं differentiate with with respect to x ओके बोच साइड d upon dx क्या होगा log u equal d upon dx sin x into log x यहाँ पर log u का differentiate क्या होगा 1 upon u फिर हमें differentiate किसका करना है u का equal यहाँ पर u into v rule लग जाएगा हमारा यह first function है और यह second function है log sin x first function है तो sin x as it is differentiate किसका करना है हमें log x का plus log x as it is फिर हमें differentiate किसका करना है sin x का ओके तो यहाँ पर देखे 1 upon u u का differentiate with respect to x क्या होगा du upon dx equal sin x as it is हमारे पास यहाँ पर log x का differentiate 1 upon x plus यहाँ पर log x as it is है और sin x का differentiate cos x ओके हमें किसकी value निकालनी है du upon dx की तो इस u को इस side लेकर आएंगे हम और u की u into क्या ही है sin x divide by x plus log x into cos x यह हमारी value है du upon dx की अब यहाँ पर हम value निकालेंगे dv upon dx की ओके इसको मैं equation first माल लेता हूँ v equal क्या है हमारे पास v equal है sin x की power cos x ओके यहाँ पर भी मैं log apply कर लेता हूँ both side तो log v equal क्या होगा log sin x की power cos x ओके वही power आगे आ जाएगी तो log v equal और cos x आगे आ जाएगा यह formula के इसहाब से तो cos x आगे और into log sin x ओके यहाँ पर अभी हम differentiate करेंगे differentiate with respect to x both side ओके into log sin यहाँ पर log v का differentiate पहले log का differentiate होगा log का differentiate क्या होगा 1 upon v log v तो 1 upon v और फिर हमें differentiate किसका करना v का equal यहाँ पर देखे दो function multiply में है यहाँ पर भी पहला है cos x और second function log sin x तो इनका भी differentiate हम u into v से ही करेंगे तो देखे cos x as it is differentiate किसका करना है हमें log sin x का प्लस यहाँ पर फिर दोबारा log sin x as it is फिर हमें differentiate किसका करना है cos x का ok तो 1 upon v यहाँ पर इसकी value क्या होगी dv upon dx equal cos x as it is log का differentiate क्या होगा 1 upon यहाँ पर sin x है तो sin x फिर हमें differentiate किसका करना है sin x का प्लस यहाँ पर log sin x as it is है और differentiate किसका करना है cos x का cos x का differentiate क्या होथा है minus sin x ok फिर हम इस cos x का कर लिए minus sin x इस x का करेंगे with respect to x करेंगे तो इसका 1 होगा इसलिए x का नहीं कर रहा मैं ok हमें value कि इसकी जए dv upon dx की तो देखिए यहाँ पर cos divide by sin cos divide by sin क्या हो जाएगा quote quote x यहाँ पर differentiate साथ में क्या है sin x का sin x का differentiate क्या होता है cos x plus यहाँ पर minus का sign आगे लिख रहा हूं मैं sin sin x और into है log sin x ok यह minus का sign मैंने आगे लिख दिया है यहाँ अभी हमें दोनों value मिल गई है हमारी यह value है dv upon dx की और यह value यहाँ पर मिली हमें du upon dx की ok यह दोनों value kis के dy upon dx kis के equal है हमारा du upon dx plus dv upon dx की तो dy upon dx equal du upon dx की क्या value है हमारी यह value है तो यह value यहाँ पर put करेंगे हम देखे इसमे सबसे पहले क्या है u u की value हमारी यह है तो यहाँ पर u की value रख रहा हूं है u की value है x की power हमारी sin x और into में फिर यह value पूरी multiply में क्या है sin x divide by x plus log log x into cos x पलस इसमें क्या value है dv upon dx की dv upon dx की यह value है लेकिन हमने यहाँ पर v की value नहीं put किया भी तक v की हमारी क्या value है यह sin x की power cos x तो यह भी value put कर देंगे हम sin x की power cos x into फिर यह पूरा function quote x into cos x minus sin x into log sin x ओके यहीं हमारा अंच्वार है अंच्वार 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